नमस्कार बच्चो आईए यहाँ पर अगले question में चलते हैं देखें मैंने यहाँ पर रिखावा एक kite in the shape of square with diagonal 32 cm and an isocial triangle of base 8 cm and side 6 cm each two is to be made of three different shades as shown in figure how much paper each shade has been used in it बच्चो मैं बताता हूँ इसमें क्या लिखा गया है कि इसमें देखें यहाँ पर मैंने figure बनाई है यह figure जो है a b z d यह square type की kite है ठीक है बच्चो यह kite जो square type की है और इसके जो diagonal है यह diagonal AC और BD जो diagonal है यह 32 cm लेन थे इनकी और we know that the diagonal of square are bisect each other at right angle तो बच्चो हमें पता है कि जो diagonal होते हैं वो एक दूसरे को bisect करते हैं bisect का मतलब AO equal हो गया OC और BO equal हो गया OD ठीक है बच्चो और यहाँ पर यह 90 degree का angle बनेगा यानि यह height मानी जाती है फिर जहाँ पर 90 degree का angle होगा और नीचे आप देख रहे हैं यह third part देख रहे हैं यह भी एक triangular है इसमें यह जो base दिया हुआ है बच्चो यह base की इसकी length है 8 cm यह मैं लिख लेता हूँ 8 cm और यह जो इसकी side दी हुई है 6 cm है क्योंकि यह isocial triangle है तो यह भी 6 cm होगी ठीक है बच्चो आईए हम इसको solve करना शुरू कर देते हैं देखिए मैं यहाँ पर सबसे पहले आपको बताता हूँ देखिए इस question को हम कैसी solve करेंगे ठीक है बच्चो आईए सबसे पहले बच्चो हम first part का निकालेंगे area ठीक है area of first part अब देखिए बच्चो area of first part यहाँ पर यह देखिए हम इससे निकालेंगे यह उनका फोर्मुला यूज नहीं करेंगे इसमें जो बेस है यानि एसी जो डैगनोल होगे यह बेस माना जाएगा और बी ओ जो है यह हाइट मानी जाएगी ठीक है क्योंकि डैगनोल बाइसेक्ट इचादर में यहाँ पर लिख लेता हूँ बच्चो ताकि आपको ध्यान रहे area of triangle area of first part क्या होगा देखिए one by two base into height यह फोर्मुला हम यूज करेंगे आईए सबसे पहले लिख लेता हूँ मैं देखिए लिख सेंस दाग स्टमुला फ शीर यह थच्उ सेंस्टेंस दागोण। इछ स्टमुला ऊस्टम कि जावा आओ C bugün और झालिपर लो mins घंए एट राइट एंगल ठीक है बच्चो आप यह देखिए आप इसका मतलब जो हो गया है देखिए इसका मतलब हो गया AO equal होगा OC equal होगा BO equal होगा OD ठीक है बच्चो यह होगा अच्चा आप देखिए यहाँ पर AC जो है वो है 32 cm और BO तो क्योंकि बाइसेट हो चुकी है यानि जो बीडी थी ठीक है उसका हाफ हो चुका है तो यानि कि बी ओ की जो लेंथ होगी वो क्या होगी हाफ अब इसको काट देता हुँ आजएगा शिस्टिं सेंटीमीटर ठीक है बच्टो आई एरियो फर्स्ट पार्ट निकालते हैं तो फर्स्ट पार्ट में दुबारा फिर लिख लेता हूं एरिया ओफ फर्स्ट पार्ट देखिए क्या होगा वन बाइट्व बीज बीज क्या है थ ठीक है बच्टो शिट्टिं को 60 से मल्टिप्लाई करें यही आएगा अच्छा सिमिलरली ठीक उसी तरह बच्चो यह जो निचे दियावा पार्ट ठीक है इसका एसी डी जिसके लिख सकते हैं एरिया ओफ देखिए सिमिलरली एरिया ओफ सेकेंड पार्ट मैं फिर भी ट्रि लिखा इसमें भी लिख लेते हैं यहां पर मैं लिख लेता हूं A B C ठीक है बच्चो ऐसे कोई confusion थोड़ा confusion ना हो इसलिए मैंने लिख दिया similarly area of part second area of second part यानि ACD का क्या होगा वही होगा one by two base base क्या है इसका 32 है और हाइट क्या होगी हाइट को वही होगी 16 ठीक है इसको हमने काट दिया तो इसका भी कितना है 256 cm2 ठीक है बच्चो अब area of third part area of third part ठीक है area of third part third part का भी triangle मैं लिख लेता हूं D E F D E F अब देखिए क्योंकि आइसो शेल given है तो हम सबसे पहले S निकालेंगे बच्चो और S का मतलब होता semi perimeter of triangle तो तीनो side को हम plus कर देते हैं और two से divide कर देते हैं और इसका निकालते हैं देखिए कितना आ गया 20 आ गया 20 को two से किया 10 आ गया ठीक है बच्चो आएए हीरोन का formula लगाके अब हम इसका area निकाल सकते हैं area यहाँ पर मैं लिख देता हूँ area area S, S minus A, S minus B और S minus C यह ABC जो है side का indication है side हम इसको मानते हैं S का मतलब 10 आच्चा दूसरा 10 minus 6 10 minus 6 क्योंकि टू side थी और 10 minus 8 ठीक है बच्चो यह आ गया आएए अब हम इसको करते हैं यहाँ पर देखिए 10 10 के में फैक्टर लिखे तो 5 इंटू 2 6 10 में से 6 minus करेंगे इंटू 4 यहाँ भी 4 आ गया और यहाँ पर आ गया 2 ठीक है बच्चो अब देखिए 4 का भी पेर बना हुआ है 2 का भी बना हुआ इन में से एक संक्याबार निकाल लेंगे एक एक और जिसका पेर नहीं बना उसको अंदर ही रहने देते हैं और फोर टू जा एट रूट फाइफ आ गया यह आगया सेंटी मिटर स्केर थर्ड पार्ट का अगर आप इसको अंडर रूट फाइफ का निकालना था है तो आप पूरा नि तो बच्चो कहने का मतलब यह है कि हम सिर्फ 2.2 ही लेंगे ज्यादा नहीं लेंगे तो 8 x 2.2 ठीक है बच्चो अब इसको मुल्टिप्लाइब कर देते हैं एट उजा 16 एट उजा 16 और 17 वन डिजिट के बाद पॉइंट आ गया तो वन डिजिट के बाद हमने पॉइंट पार्ट के आ गया तो आए मैं इसे निकाल लिया है एरिया फ़स्ट पार्ट नहीप अलग ड़ए यह फ्रस्ट पार्ट आया है हमारा फंडर्टश अधर विलुटे सटमिटर स्प्वेर एरिया ओव साह Çए पार्ट यह आया है यह भी आया है 256 cm2 और एरिया ओफ थर्ड पार्ट इक्वल यह आया है हमारा बच्चो 17.6 cm2 तो बच्चो यह आपका कोश्चन सोल हो चुका है यह तो मैंने लिग दिया है आप चाहे तो आप इसको यहां तक भी कर सकते क्योंकि हमें इसरफ पार्ट बताने थे कि टोटल एडिया कितना हो गया अगर आप इसको प्लस करना चाहे तो प्लस कर सकते हैं बच्चो ठीक है और अलग-अलग सेड का हमे को बताना चाहता हूं अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे पहले कर लीजिए ताकि आपको आने वाले हर वीडियो के अपडेट के बारे में आपको जानकारी मिलती रहे ठीक है बच्चो इसमें से सीखकर दूसरी बच्चो को खाएं चलो कदम बढ़ाएं देश को सिक्सित बनाएं मिलते अगले पार्ट में तब तक कि लीजिए धन्यवाद